नमस्कार दोस्तों, विलकम टो और वंडेक जाम क्लासे थे कि आपके RRB NTPC Group D 1219 के एकजाम को देखते हूँ, आपको लगातारम पिस्टे सालों के पेपर करा रहे हैं, आज हैं आपको RRB JEE का 26 पास 1219 के सिकेंड स्रिप्ट का GS का पेपर कराने वाले, GS का सेट नमबर अमरा आप लोग प्रयास कर सकते हैं, आप इसमें से कितने कोशन साही कर पा रहे हैं, देखी बहुत सुमित हमाई चलने के माध्यम से नए आती हैं, जिने वीडियो के इंफार्मेशन अपडेट ने मिल पाती हैं, क्या कीजिए, यहाँ पर आप लाल अंकर सस्काइब बंदिक रह लिजेगा, ताकि पलपल के अपडेट आपको मिलती रहे, वीडियो अच्छे लगे, जनकरी इच्छे लगे, तो वीडियो का लाइक उस किजेगा, चलिए आज के हम लोग पहले प्रेस की सुरुवात करते हैं, देखी इसमें हम लोग जीएस का पार्ट हल करेंगे, वीडि किस से करानी है, कैल्सियम के करानी है, पानी के साथ में, कैल्सियम एक आपका धातु होता है, देखी बहुत से धातुएं क्या होती है, जल के साथ बहुत तीवरता से रेक्शन करती है, कुछ तो जल के साथ क्रिया नहीं करती है, अब जिसे सोना और चांदी हो गया, ये जल के साथ अपक्रिया नहीं करती हैं और सोडियम और प्रसियम जो आपका हो गया यह जल के साथ बहुत ही ती प्रता से किया करती हैं और ह refunded away निए यह जब के साथ आपके कम तेजी से सुब्लीय करती है इसल्यकंशNow option आपका सबसे पहले सही हो जाएगा अब हम लोग क्या करते हैं कैलसियम की जल के साथ अपक्रिया करके देखते हैं क्या आपका product बनता है यहाँ पर बनेगा calcium hydroxide बनेगा और जब धातु की साथ हम लोग जल से क्रिया कराते हैं तो hydrogen gas आपके निकलती है यह चोथे option में आप देख रहे हैं बनने वाले hydrogen gas के बुलबुले कैलसियम के सता पर चिपिक जाते हैं इसलिए तीसरा और चोथा यह दोनों option आपके सही हो जाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे आपको response answer की में देख सकते हैं answer की में आपको ए अपसन सही लगेगा मतलब तीसरा और चोथा इसके दोनों विकलक आपके सही होंगे आज का हमारा दूसरा प्रेशन है वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो का लाइक हो से किजेगा आप लोग यहाँ पर आप से प्रियास किया करिए उसके बाद हमां आपको answer बताएंगे इसका सही option आपका दूसरा option है दूसरा option आपको यहाँ पर answer लिखा हो मिल जागा है और अर भी ने आपके answer की दिये उस दीक अनुसर आपका e-court service है आपका यह क्या होता है इसमें case का आपके status होता है case कहाँ पर चला है कैसा आपका आगे वकील कौन है यह इसमें से वकील भी देख सकते हैं कहाँ पर कौन सा case लगा हुआ है पुलिस भी इस आपके app से देख सकते हैं और आम नागरी भी अपने case की condition को देख सकता है तो यह best mobile app का इसको award मिला है platinum award मिला हुआ है आज का हमारा तीसरा question है यह देखिए यहाँ पर आपको उपर English में लिखा हो मिला है नीचे आपको Hindi में लिखा हो मिला है अगर आपको video clear नहीं आ रहा तो आप लोग video quality को उपर से बढ़ा लीजेगा और कम से कम 360 P में आप लोग क्या कर रहा है आधा कर रहे है तो धारा कितनी हो जाएगी आपको देखे फर्मूला क्या होता है वी बराबर IR होता है अब हमने क्या किया है विवांतर को इस्तिर कर दिया है तो विवांतर से हमको कोई मतलब नहीं है अब क्या होगा आर को नीचे बेज देंगे तो आई proportional to one by R होगा अब R को हम लोग आधा करेंगे तो हमारा I जो मतलब की धारा है वो दुगनी हो जाएगी क्योंकि reverse से सम्मंद है इसमें उल्टा सम्मंद है अगर हम इसको आधा करेंगे तो यह दुगनी हो जाएगी धारा ठीक है तो कौन से आपसन आपको सही लगेगा पहला आप फिल्म निर्माता कौन थे? चार आपसन आपके पास में हैं आप लोग बताने का प्रयास कीज़े बहुत बार यह प्रेशन आपके एकजामें पूछा जाता है सही आपसन इसका B आपसन है दादा साहाब फालके हैं उनका नाम धुन्दी राज आपका गोविंद फालके था और प्रथम फिल्म के निर्माता भी आपके थे तो B आपसन इसका सही आपसन होगा पांचवाँ प्रेशने अगला प्रेशन हमारा है मलेरिया को किसके उपचार द्वारा ठीक किया जा सकता है पेंसलीन, पैरासीटामाल, कुनैन या फिर सेट्रोमाइसीन चलिए बताने का प्रेशन कीजिए, देखिए इसका सही आपसन आपका होगा, C आपसन सही ओ, कुनैन अभी हम ने आपको पिछला सेट्र कराया था RRBJ का तो उसमे ये पूचा गया था, कुनैन कहां से प्राप्त होता है, दो कुनैन कहां से प्राप्त होता है आपका सिनकोना की च् train, सिलको समझन है यहां पर कहा जार आपसे निमन प्लदार पवोदों में से कौन सी लता सी चार आपसन बहुत करना है चार आपको चूज करना है कि लता कां सी ब्रस्थ पहले यह समझना होगा देखिलगाइव वह होती है जो सीधे डिसा में खड़ी नहीं हो पाती है इतने लंबे इनके आपके इतने लंबी होती है और तना इनका बहुत जदा कमजोर होता है तो यह क्या करते हैं किसरी के सहारे की इनका हो सकता होती है यह तो ब्रेश्च में लपट जाती है यह तो आपकी दिवालों में ल से कंबरें निमन में से कौन सा अतरीक ते समवेधानिक निकाई इसको गया जाता है या प्रियास चली बताने का प्रयास किजिए वित्त Records आयओक भासा आयोग और चुनाव आयोग तरीकigos का बीडने है क्योंकि देखिए जो समवेधान में चर्चा की घहly जिसके लिए अनुच्द बना होगा वो आपका सम्वेधानिक होगा। और चुनाव आयोग का भी सम्वेधान में चर्चा की गई है। लेकिन कुछ ऐसे आपके आयोग बनाय जाते हैं जो संसत की परमीशन से पास कर लिए जाते हैं। वो आपके क्या होते हैं। अतरिक्त समयधारिक निकाय में उनकी चर्चा की जाती है अगर बात करेंगे यहाँ पर तो यहाँ पर भी आपसे आप जानते हैं पहले इसका नाम योजना योगता था अभी आपका एक जनवरे 2015 से इसका नाम आपका नीत आयोग कर दिया गया तो यसे बहुत से आपके अतरि हाँ ओपस . दिकार योग पाल जो बना है वह भी आपका समयधान के अंदर उसकी चर्चा नहीं की गई है तो ये सभी आपके अतरिक्त समयधाय निकाय में आएंगे दिखिए आठवा प्रश्णे समू 17 से संबंदित तत्टों को क्या कहा जाता है समू 17 वर्ग 17 कह सकते हैं या फिस समू 17 आप कह सकते हैं आपको मालुम है वार्ग 17 कितने समू या वर्ग loops आपके 18 है अठारवा हमारा होता है अक्रिश नोबल ग्यस का होता है और noble gas से just पहले हमाला halogen आपकी स्रेडी होती है जिसमें chlorine आता है, bromine आता है, fluorine आता है ये सबी आपके तत्व जो होते हैं वो halogen स्रेडी के आपके कहलाते हैं इसलिए सही आपसन इसका पहला ही आपसनोगा अकरी जो हमारा gas होती है वो हमारे 18 Samohu में आती है तो ये तो सही नहीं होगा, 6 दातु की बात करेंगे पहले ही Samohu में आती है और 6 दातु आपके second Samohu में आती है तो आप لو सबको तयार करने का प्रियास कीज़ेगा देखिए 9-1 नमबर प्रेस ने बेरेलियम काफी हद तक किसके समाने आपको ये बताना है चार आपसन आपको दिये गए हैं ये कोशन काफी ज़र डीप में पूछ लिया गया RRBG में अभी तक इतने कोशन अभी डीप नहीं पूछे गए देखिए हम आपको बताना इस्टाइट करते हैं कि इसमें कुछ लोगों नहीं मालू होगा कि बेरेलियम काफी हद तक इसके समाने देखिए एक आपका आपका विकर्ण सम्मंद आपने पड़ा होगा इंटर में अगर आपने अच्छे सा कमिस्टी पड़ी होगी तो डाइगनल आपका रिलेसंसिप वहाँ पर होती थी तो हम मैं लीजे कि लाई आपका जोगा लिथियम हो गया बेरेलियम हो गया इसके बाद आपका बुरान होता है पांच नमबर पर उच्छे नमबर पर आपका कार्बन होता है यह उपर की सेड़ी आपकी होती है आपके अगर बात करेंगे दोती आवर्थ की बात करेंगे इसके बाद इसके जश्ट नीचे क्या होता है सोडियम होता है और इसके बाद मैगनीसियम होता है एलमूनियम होता है और कार्बन के नीचे आपका सिलकान होता है तो ये आपकी सेड़ी होती है तो हम लोग बात करते हैं डाइगलन संबंद या विकर्ण संबंद की विकर्ण संबंद किसका किसके साथ बनता है एलाई और मैगनीसियम का संबंद बनता है मतलब कि लीथियम और magnesium जो हमारे होंगे, वा आप काफी हद तक समान होते हैं, इसलिए जो vacation समफ आपका बंता है, इसलिए बंता है, और देख सकते हैं parliament aluminium का समफ होता है, जो कि vacation समफ शिसका समफ बंता है, और boran और silkan का समफ बंता है, तो यह तीनों आप देक रहें ना, यह आपका विकर्ड संबंद बना रहे हैं तो इनके जो आपके काफी हद तक इनके जो बॉलिंग पॉइंट होंगे इनके जो सभी आपके तद्ध होते हैं इनके शेम सेम होते हैं तो इसका सही option क्या होगा? C option होगा और किस नियम से होगा? diagonal relationship से या फिर weekend संबन से होगा आप लोग एक बार इसको अच्छे से पढ़िएगा अगर आपको यही पर समझ में नहीं आ रहा तो देखें दसमा प्रशने यह प्रशने एक बार आ चुका है आपको फिर से बता रहे हैं ACI Air Gang Championship में 2019 में भारत ने कितने पदक जीते हैं अभी RRBJ का जो ने पिछला पेपर आपको कराया था वहाँ पर आपसे पूछा गया था कि ACI Air Gang Championship में भारत ने 100 पदक कितने जीते हैं अभी आपसे टोटल पदक इसमें पूछ लिए गए आपको टोटल पदक बताने हैं चीन के ताइपे में हुई थी चीने ताइपे में आपकी प्रतियोगता हुई थी भारत ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया आपका 16 आपके क्या जीते हैं 16 पदक जीते हैं 5 रजट पदक जीते हैं और 4 आपका कांसर पदक जीते हैं जोड लिजे टोटल आपके कितना हो गया, 25 टोटल आपके पदक भारत ने जीते हुए, सही आपसन इसका A आपसन होगा, ठीक है, next question क्यों चलते हैं, देखी 11 नंबर प्रेस ने एक ही तत्तों या विविन तत्तों के परवाण मिल करके क्या बनाते हैं, 4 आपसन आपके पास मे तो यह O2 बन जाता है, ओ आपका क्या है, ओ हमारा परमाडू है, और ओ हमारा परमाडू है, ओ हमारे यह परमाडू, तो मिल करके अडू बन गए हैं, इसी प्रकार इंगलीज में बात करेंगे, तो एटा मेटा मिल कर आपका मालीक्यूल बनाते हैं, तो क्या सही होगा, आप आडव आपका सही। होगा परमाड़ मील करे अडव बनाते हैं यह आपसन इसका so हुगा टीक है नेक कोसर्न को चलते हैं कि कुछी बार्व नमबर प्रेस ने रदर फॉर्ड परमाड़ माडल किसका वर्रडन नहीं करता है, चार आपसे ने आपके पास में, देखी रडर फोड ने क्या किया था, एक माडल पे स्तुत किया था, उन्होंने क्या किया था, एक सोने की आपकी चादर की पन्नी थी, उसको उसमें क्या किया था, अलफा कडो की बंबारी करने पर उन्हें यह मालूम चला, कि क पर इनको ये समझ में आये था कि परमाड का कुछ भाग आपका क्या है खोखला भाग है और कुछ भाग में केंद्र में आपका क्या है द्रिवमांस पूरा नहीं थे इसलिए क्या कर रहा है आपको पीछे की और आपकी किर्णे जो है अलफा कडों की वापस लुट कर चली आ रही है और कुछ उसमें पता चला था कि उसमें जो आपका आवेस है वह आपका क्या धनात्मक आवेस है तो इस प्रेकार उन्होंने किस किस की वर्डन की थी आपका तीनों की थी परमाड के आवेस की नाभी की उपस्तिती की और इलेक्टरान की उपस्तिती की चर्चा की थ लेकिन उन्होंने परमाड के इस्थायुत के बारे में कोई भी चर्चा नहीं की थी इसलिए इनका दोस्टों में आपका चर्चा की जाती है यह आपसन इसका सही होगा बांकि तीनों चीजों कि इन्हें चर्चा की थी आपकी तेरा नंबर प्रेशने एक आउसद वयस के मानों में निम लिखित में से कितनी लंबाई लगभग आपका 23 फिट की होती है किसकी लंबाई जो है 23 फिट होती है देखिए अपेंडिक्स की छोटी आथ की यक्रत की और बड़ी आथ की बताइए आप लोग किसकी जो है लोग कह लेते हैं 6 मीटर कह लेते हैं लगभग 6 मीटर आपकी इसकी लंबाई होती च्छोटी आथ की जो भोजन को पचाने की महत्वपुड भूमकर निवाती है और या फिर 23 फिट कह सकते हैं तो आप इसको सही कर सकते हैं तो आप तो वहीं पर आपको नजर आ जाता कि इ पुरुसकार ब्रिटेन की संस्था आपको देती है और यह मिला हुआ दोस्त एजूकेशन को मिला हुआ है यह भारत में कार करती है यह क्या करती है अभिभावकों के मुबाइल में छोटे-छोटे मैसिज आइडियो क्लिप के दोरे भेजती है ताकि सिच्छा में सुधार हो स सकते बच्चों को स्कूल भेजना ही स्टार्ट कर दें तो यह आपका दोस्त एजूकेशन को मिला हुआ है यह प्रिश्ण मुझे लगता है आपका गुरुप डियों पूछा गया था आपका देखी 15 नंबर प्रिश्ण है यहां पर आपसे क्या कहा जा रहा है कि पानी में प्रिश्ण नहीं को नहीं मिला जाता है आप अभट अब पाणी में पानी को क्यों नहीं मिला जाता है अब अमल में पानी को क्यों नहीं मिला जाता है अमला का आपका आमला रखा हुआ है उसमें आप पानी मिला रहे हैं तो जैसे ही आप पानी डालेंगे अगर आमला जो है आपका strong आपका अमल है तो वो क्या करेगा वो बुलबुले आपका होगा बुलबुले आपके निकलेंगे और उससे क्या होगी आपकी उस्मा पैदा होती है उस्मा से वो छीटे आपकी सरीर में पढ़ सकती है और अमल आपका मालूम है आपके सरीर में पढ़ेगा तो छाले पढ़ स तो पानी में आमली मिलाना है अमली में पानी नहीं मिला येगा ठीक है next question कर चलते हैं कि देखे 16 नंबर प्रेज में चीटी के डंक में काउं सा अमल आपका पाया जाता है चीटी के डंक में आपके जोचीटी आपको कारती ही न आपने देखा खुजलाठ होने कहते हैं इस नोर नहीं कहते हैं में तब बस्ति तो अपके द credibility कभी कभी आपकोैर मदमकी नहरा ऑगते है तो सफोड़ा होता है मिन के यहां कि आपके नुजिए ऑपको कुछे जाता है यह अपको काफी डीबदीब कोचन पुछे जाते हैं मतलब अब जो रेलवे का इस्तर है वो धीरे-देरे बढ़ना स्टार्ट हो गया पहले के कोशन आप रेल्वे के देखें बहुत इजी आते थे अगर आप NTPC 2016 का उठाके देखें तो इसमें आपको काफी इजी कोशन मिलेंगे आप अगर गुरुप D का एक्जाम दिखा के उठाके देखेंगे ALP का उठाकर देख लेंगे तो आपको काफी अच्छे कोशन आपको मिलेंगे और हम आपको लेटरेस्ट वाला RRBJ का पेपर करा रहे तो इसमें काफी आउट नए आपको कोशन मिलेंगे इसका सही आपसन आपका दीए आपसन है संक कोशिकाए या फिर कौन से जो होती है वो आठायर नंबर कोशन है निम निम लिखित में से कौन आपका इकोलाजिकल फुट प्रिंट नापने की इकाई है देखे कितने नए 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 कोशन आपको देखने को मिलना होंगे यह प्रशन मुझे लगता अभी तक नहीं आए रेलवे में चलिए बताए ये इकोलाजिकल फुट प्रिंट मापने की इकाई काउंस ही आपकी इसमें से सही आपसन इसका है ग्लोबल हेक्टेयर अब ये ग्लोबल हेक्टेयर कैसे नापता है आपका एकोलोजिकल फुट प्रिंट होता क्या है देखिए आपका वैस्विक हेक्टेयर इसको हम लोग कहते है वैस्विक ह समय देखता है कितनी खपत हो रही है कितना ज़्यादा आप डिपेंड हो रहा है खाने पर यह सब चीजों की गड़ना करता है इसको आप लोग अच्छे से पढ़ेंगे तभी आपको समझ में आएगा काफी है आपका विस्तृत इसमें चर्चा की गई है आपकी एकोलोजिकल फुट पिंट में आपकी 29 नमबर पेंशने निम लिखित में से कौंसा समुद्री कौंसा पदार समुदर में प्रचुर मात्रा में उपलब्द है और निस्चित कमी वाले रोग में इसका ऊपयोग किया जाता है पताई एककों पर Covid-1 enabling आपमाले आपका गिना जाता तो तो यह आपका निश्चच्चत कमी क्या हुता है स्में हो तो यह क्या होता हुत। हुट्र में प्रचुर मातरा अब हाई हिसाल इसमीर ओellow और उसके या जाता है आपनों की इन्सांग को क्या कआ जाता है यात्रियों का सुकोमार कहा जाता है इसलिए आप इसको याद रख सकते ठीक है नेश्ट को चलते हैं देखिए 21 नंबर को च्रें वीडियो का आप लगो लाइक ओसे कि प्रधान मंत्री कहां से राष्ट को संबोधित करते हैं बताइए अभी आपका पंदरा अगस्त आने वाला है और आपके जो प्रधान मंत्री सोरी राष्ट पती रही बोला मैंने प्रधान मंत्री हो गए यहां पर प्रधान मंत्री राष्ट को संबोधित कहां पर से करते हैं लाल किला से चान्ने चौक से चंसात या फिर आलिबाग से स़य आपसन इसका पहला अपसन हो weird 17 अब की पर्मक्रिया लगातार चली आ रहे है अभी आपकी मौधी जी भी देखेंगा 15 अगस्ते लाल किले से भुलेंगे पंदरा गस्त में आपके प्रधान मंत्री बोलते हैं और 26 जनुरी को राष्ट पती का भासड होता है उसके बाद क्या होता है एक किसी देश के आपके प्रधान मंत्री या फिर राष्ट पती को बुलाया जाता है निमंतर दिया जाता है अपने गेस्ट को रूप में आपने परेड होती है, 26 जोनरी की बात है, 26 जोनरी को परधान मंतरी का भासर नहीं होता है, 15 गस्त को ही होता है, 23 नमबर पेशने गिर राष्टी उद्यान निमलिकित में से किस राज्य में आपका इस्तित है, बताए गिर, बहुत बार आता है ये गिर वाला तो, गिर आपका गुज इंग्लिस नमबर पेशने इंग्लिस चैनल को तायर कर पार करने वाला या वाली पहली ACI काउन थी या थे आपसे पूछा जा रहा है, जो पहले हों आप लोग बताने का प्रयास कीजिए, चलिए, ये प्रशने काफी लोग गलत कर देंगे, क्योंकि उनको याद होता कि 38 आ पार करने वाली पहली थी, लेकि जो पहली महिला थी, यहाँ पर आपसे महिला नहीं पूछा जा रहा, आपसे पहला पूछा जा रहा, जो कि सही आपसे आपका मिहर सेन है, मिहर सेन आपके क्या थे, उनीस सो अठावन में ने क्या किया था, इंग्लिस चैनल को तायर कर पार रहे जिसका नाम क्या रखा गया है English Channel नाम रखा गया है तो इसको सबसे पहले मीहिर से ने तर कर के पार किया था और उसके बाद उससे आपका प्रवाववित हो करके 560 km का आपका ये इंग्लिस चैनल है आपका तो इसी को आपको तैर करके पार किया था और कितने घंटे इनको लगे थे 14 घंटे और 45 मिलटे इनको पूरा समय लगा था महिर से इनको पार करके पूरा पार करने में देखी 25 नंबर प्रेश ने ध्यान से पढ़िया इसको निम्न में से किस देशों ने पहली बार दुनिया में हाइड्रोजन सक्ति से चलने वाली ट्रेन को सितंबर 2018 में प्रित छेपड किया है बताइए कौन से ऐसा देश है जिसने हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन का अव 20 तकाई इदन किसे का जाता है तो 20 काई दन हमारे हाइंडरो जंगे अब आपको मालूं है राकटों में हेडोज़न घ्यास हो जाती है जब तो फिर क्वाइंड रॉटबी तो फूट्वाल का विस्टो लुक्र हुता ही चली है आप लोग सही आप संद बिल्कुल सिंपल है चार वर्स में जातर आपके टूनामेंट होते हैं चाहे फीफा वर्डे कप की बाद कर लिए चाहे क्रिकेट विस्व कप की बाद कर लिए सब चीजे चार चार वर्स्त के अंतराल पर होती हैं अभी आपका चलिए नेस्ट कोर्शन के ओर चलते हैं देखिए 27 नंबर प्रेशन ने नील्म आर्मे स्ट्रांग और एडिवीन एल्डरिंग ने कब चंद्रमा में कदम रखा था चार आपसन आपके पास में चलिए बताने का प्रयास की यह सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि दो आपसनों के दो आपसन आपको मिल जाएंगे कि निल्म आर्मे स्ट्रांग का लगब कितने साल आपके 50 साल पूरे हो रहे थी उसी के उपलच्छ में बाइस जुलाइन को भारत ने आपका चंद्रयान मिसंट्व आपका भेजा आए तो हम लोग आपको उसी समय आपको बताया था कि 20 जुलाई 1969 को नेल मांग मिस्ट्रांग और एडविन एल्डरीन ने आपका चंद्रमा पर कदम रखा था दोनों लोग साथ पही गय थे लेकिन देखें नेल मांग मिस्ट्रांग वहां के लीडर थे आपके तो उन्होंने पहले कदम रख दिया हम लोग उनका नाम याद कर ल करते हैं। 28 फ्रेश ने इक टरीक अट हीटिंग एलीमेंट बनाने के लिए ने्मलिकित में से कैस्क्डार का उपयोग किया जाता है मतलब कि जो आपका हीटर होता है और जो अप प्रेस का प्रेस horse आप करते है कपड़े में प्रेस करने के लिए उसमें किस धाथु का इस्तमाल करते हैं सई आपसन सबको वालूम है niachrome काम प्रेस आपको इस अपको यह प्रेस करते हैं अपको है किया पूझा जाता है नाइक्रोम का ठीक है नेस कोशन के और चलते हैं देखिए 29 नंबर प्रेश ने काफे छोटा छोटा लिखा गया थोड़ा आप लुग देखने का प्रियास कीजिएगा आप वो चारो आपसन देखने बहुत जुरूरी है जब हम केले के छिलके पर पैर रखते हैं तो हम गिर क आपकी नहीं है जैसे आपसन वाहांपर नहीं है बहुत कमे केले का छिलका चिकना होता है इस पर बहुत ही कम आपका घठ शार बल होता है इसलीए खड़े होने पर पकड़ आपकी नहीं मिल पाती है आप सुनोगा देखिए तीस नंबर प्रेश्चन है यहां पर आपसे कहा जा रहा है कि किसी रासाइनिक समीक्रण को संतुलित कहा जाता है या दि अब किसी रासाइनिक समीक्रण सब्सक्राइब मतलब कि इदर कि दो डिखा गया ना नैट्रोजन आपकी दो होंगे इधर cuz कि एक एक एन अपका लिखा गया है तो सो तो संतुलित करने के लिए हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर 2 से multiply करवा देते हैं अब यहाँ पर देखें 2N हो गए लेकिन यहाँ पर देखें एच आपके 6 हो गए आपसे 2 से multiply किया गया है तो आपके 6H हो गए, 3 दुनी 6 हो गए तो 6 हो गए, तो यहाँ पर हम 3 से multiply कर देंगे अब देखिए सब कुछ बराबर हो गया N2 हमारे 2 हो गये हैं और H हमारे 6 हो गये अर्थात हमारा समीकनर संतुलित हो गया हमने किस चीज को हमने संतुलित किया है यहाँ पर देखिए N आपका क्या है N हमारा एक पर्माडव है एक एटा में हमने इसी को संतुलित किया है तो सही आपसन क्या होगा दोनों पच्छों में परमाणों की संख्या को हमने समान किया है दी आपसन इसका सही होगा ठीक है ध्यान से पढ़िए हमने परमाणों की संख्या को समान किया है नेश्ट कोशन के और चलते हैं अब सर्वातिि कोशन कोशन का लगता है और हमारा R यह की दूरी होती है उनके व्यूत करमानपाती आपका होता है तो किया सही है का डी आफशन सही है है सर्वातििक गुर्त करशन का नियाम आपकी यह होता कि देखी 32 नंबर प्रेश्ण नहें यहाँ पर आपसे कहा जा रहा है कि योडीन थोंस के उर्ध पाथन पर बनने वाली वास्प का रंग है वो क्या होता है अभी योडीन से कोशन आया था कि हाँ पर सव्जाद पाई जाती है समुद्र में पाई जाती है तो आवडीन को जब सी आप सुने बैगरी रंग का आपके यह होता है तो इसकी जो गैस भी होती है वास्फ होती हो आपकी बैंगनी रंग की होती है चलिए देखिए हमारा 33 नंबर कोशन है आज का यहां पर देखिए क्या कहा जार आप से गोली दरपड़ों द्वारा प्रेकास के परावर्तन के दोरांते चिन परिपाटी का पालन किसके दोरा किया जाता है गोली दरपड़ आपने देखा होगा हम लोग क्या करते हैं कोई दरपड मा लीजे ले लीजे तो लेप्ट साइट की दूरियों को किस से लिखते हैं हम लोग निगेटिव रूप से लिखते हैं और राइट से इस सब चीज़े को फालो करते हैं तो सही आपसन इसका भी आपसन होगा देखें चौटीस नंबर प्रेश्ट ने आपको यह देखना है कि जैसे कथा करी हमारा केरल का है तो कुछी पुड़ी आपका कहां पर का है तो आप लोग को देखकर मालूं चला कुछी पुड़ी कह कि और एक यह देख सकते हैं तो कुछी पुड़ी आपका आंध्रा परदेश का लोग निथर है तो इसको आप लोग देख लीसेगा यह आपका सास्त्री निथ्थ होता वैसे तो ठीक है इंसको चलते हैं कि देखी कि फैस नंबर प्रेश्ट ने दीपिका कुमारी की से खेल से समंदित हैं, चार आपसन आपके पास में, तीरंग दाजी से, हाकी से, सतरंज से, या फिर आपका टेनिस से, तो ये तो आप बता सकते हैं, काफी फेमस हैं आपकी दीपका कुमारी, सही आपसन इसका ए आपसन है, मतलब की तीरंग दाजी से आपकी समंदित हैं, ठीक ह यह रखा जाता है निसका क्या होगा डिया आप सने मतलब आवाई जीवी आपके जो होते हैं उनको आक्सीजन की आउसकता नहीं होती है जैसे आपके बैक्टिरिया हो गए और प्रोटो जोवा ओगे इन अपको गया हो जैसे आक्सीजन के संपर्ग में आते हैं यह मर जाते है खतम हो जाते हैं इसलिए ये बीना आक्सीजन के भी जीवीत रह सकते हैं इन्हें कहते हैं आव वायू जीवी कहते हैं ठीक है डी आपसन इसका सही आपसन है नेस्ट कोर्शन के और चलते हैं 37 नंबर प्रेशने द्धोनी किस माध्यम में अधिक्तम चाल से यातरा करती है आपकी बताएए दोनी क्या है माध्यम पर निरबर करती है चैए 200 रहो आपका गया से अब बताएए किस में सबसे ज्यादा आपकी दोनी की चाल आपकी होती है सही आपसन इसका भी आपसन है मतलब ठोंसों में सबसे ज़्यादा आपकी धोनी की चाल आपकी होती है वहीं पकर आद बात करेंगे प्रकास की तो प्रकास हमारा किस में चलता है हमारा प्रकास जो है निर्वात में भी चल सकता है लिकिन जो हमारी धोनी है वो निर्वात में नहीं चलती है उसको किसी ना किसी माध्धम किया सकता होती है अगर बात करेंगे railway group D में इन ठोंसों के अंदर से भी आपसे पूछ लिये जाता था कि ठोंसों में भी सबसे ज़्यादा किस में होती है तो एल्मोनियम में सबसे ज़्यादा ओटी ठोंसों में उसके बाद निकल में होती है फिर आपका इसपात हो गया फिर आपका लोगा हो गया इस प्रकार से आपका सही आपसन था उसमें से सही आपसन इसका भी आपसन है 38 नमबर कोशन है एक किलो वाट सक्ति किसके बराबर होती बताइए एक किलो वाट कितने वाट के बराबर होता है ये सक्ति का मातरक आपको मालूम है वाट होता है सही आपसन इसका एक हजार वाट सिंपल सा है एक हजार वाट के बराबर होगा, एक किलो वाट आपका, एक हजार वाट के बराबर होगा, नेक्ट कोशन को चलते हैं, दिखिए 49 नंबर प्रेशने, वाहनों में मौझूद काउन सा उपकरड जो है, पेट्रोल और डीजल के जलने से उत्पन होने वाली जहरीली गवसों को ह हा निकारक गैसों में परवर्तन कर देता है, आपको मालूम है, जिसे पेट्रोल और डीजल जलता है, तो उसमें से जहरीली गैसे उत्पन होती है, अब ये जहरीली गैसे आपके डारेक्ट अगर निकल जाएंगी, आपके वाहनों से तो बहुत सो लोगी मृत्तु हो जाए निकलता से पहले से फिल्टर होता है, और फिर क्या होता है, उसमें से यहां निकारक गैसे ही निकलती है, जहरीली गैसे नहीं निकलती है, इसको इंगलेस में कहते हैं, केटलिस्टिक कनवर्टर कहते हैं, उत्प्रेरक परिवर्तक कहते हैं, ठीक है, चलिए, नेस्ट सरकारी बैंक किसमें से कौन सा आपको लग रहे हैं चार आपसन है बैंक का बड़ोधा इलहाबाद बैंक या फिर आपका देना बैंक कि सही आपसन इसका इन सभी में यह सभी आपके क्या है राश्ट्री कित बैंक है आपको मालूम है 19 जुलाई 2069 में 14 बैंक का राश्ट्री कर्ण किया गया था उसके बाद 1990 में 1980 मेंb और बैंक का बडोदा इसमें तीन विलाइक्पा इन सब का विलाय हो गया है तो तीसर नमबर का बंगया है तो कित्क के दाथ होते हैं देखी होते हैं जिसमें भी होता है पको होते हैं अगर आपने सकते हैं तो सही है इसका सधालOS होते हैं यहाँ पर पूछा जारा है आपसे मोस्ते हें और आपसे सबसेरीं और चाहिंता क्या होता है आपका a इसके बाते में हैं यह सभी चलते जरों चलते अि में 30 नंबर कोशचन हैं इससे में देख आपके साड़ तरी किस आवर्त में रखी गए रापसन है त्रती दोती चतुरत और प्रथम देखे सोडियम ग्यारा होता है मेगनेसियम बारा एल्मोनियम तेरा सिलकान चौदा फासफुरस पंदरा सोला सत्रा इस प्रकार से आपके लिखे गए परमार करवां के बढ़ते क्रम में मतलब कि इसको में देखना आवर्त में क् तीसरे वर्ष में अपका कहों से आता है आपका आपका है आट्व्जरोजन हो तो हमारे कौं से स्लक्रम क्रमरा फोगते हीगा सही है नबर कोचन होगा आजका लाश्ट कोचन होगा तोटल में पैंस स्यर्ट से मिले वह हैं और और हमने आपको 44 हल कराने का प्रयास किया है, समान तक किस पेड़ की टहनी या डाल का उपयोग दात को साप करने के लिए किया जाता है, बिल्कुल सिंपल प्रस्ट है, गाउओं में अभी आप लोग देखते होंगा, अभी भी आपका इस्तमाल किया जाता है, आम, नीम, केला और सागाउन, अभी तो दीरे-दीरे वनों का दीरे-दीरे खतम हो रहे हैं, तो इस समय नीम के पेड़ा वो कम दिखाई पड़ते होंगे, ने, पहले नीम के पेड़ से ही आपकी टैनी से दास से आप किया जाता था, अभी भी आपके गाउओं को लोग जो हैं, ग्रामीर, पर सही कर पाएं, चलिए, बताने का प्रियास कीज़े का बहुत बढ़ियां प्रस्ते, और मुझे लगता अगर आप लोग इसमें से 27 से 30 तक पहुंच रहे होंगे, तो मुझे लगता है आप अच्छा प्रियास कर रहे हैं, तो आप अच्छा कर पा रहे हैं, चलिए, 45 नंबर कोचन है, आज का लास्ट कोचन होगा आप लोग के लिए, इसको आपको कड़के लाना पड़ेगा, भारत में इनमे से किस जगा पर हीरे की खान आपकी प्रसिद्ध है, पन्ना में, पिलानी में, पट्ना में या पीली भीद में, हीरे की खान आप से पूछी जा र कैसा लगा, हाड लगा, या बहुत हाड लगा, या सरल लगा, या मध्यम लगा, इस प्रकार से आप लोग बता दीजेगा, जाते जाते एक बार सभी लोग आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजेगा, और जितने हमारे नए मीतने गरा वीडियो आपको थोड़ा सी पसंद लाल लंकि आपको subscribe की बड़न दिख रही होगी उसको दबाकर काली कर दीजेगा और नोटिपिकेशन को आपको आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा ठीक है नेश्ट वीडियो फिर से मुलाकात होगी अगर किसी प्रेश्च में आपको डाउट होता है तो आप लोग कमें प्राइस्ट वीडियो में कर लेंगे बहुत बढ़ी मोलाकात हो करते हैं और फिर आप उसको गलती नहीं करेंगे ठीक है ऐसे मुलाकात होगी जबन्होंता आप रहेंगे